इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक Petition का लिंक है, अगर आप देश के लिए कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो उसे साइन कर सकते हैं। नमस्ते दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। इस बीमारियों से भरे दौर में उम्मीद ही की जा सकती है, और वो भी तब जब फेक डॉक्टर्स पे लोग इतना भरोसा करने लगे। तो आज हम बात करेंगे इस फ्रॉड डॉक्टर के उस दावे के बारे में जो इसका सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, डायबिटीज़ के बारे में, कि वहाँ पे इसने कितना सच बोला है, कितना झूठ बोला है, और बहुत बड़े बड़े झूठ हैं, यकीन रखिए। ये वीडियो पूरा देखिए, आपको सब कुछ समझ आएगा। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको लगता है कि इन्फॉर्मेशन सही है और बाकी लोगों तक पहुंचनी चाहिए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आप लोग वीडियो देख के रह जाते हैं, लाइक नहीं करते। और इसके जो सपोर्टर हैं, असली हैं या नकली मुझे नहीं पता, लेकिन वो डिसलाइक करके वीडियो को डाउन करने की कोशिश करते हैं। अगर आप हेल्प करना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएँ। और जो दूसरी मेरी रिक्वेस्ट है वो ये कि कुछ लोग कमेंट बॉक्स में गालियाँ लिखते हैं, उनके जवाब में गालियाँ ना लिखें। अगर आप उन्हें समझा सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो रहने दीजिए, वीडियो से वो समझ जाएंगे, लेकिन गालियाँ लिखना सही तरीका नहीं है। और एक बात उन लोगों के लिए जो इसे भगवान मान बैठे हैं, जिन्हें लगता है कि डायबिटीज़ का इलाज सिर्फ इसी के पास है, तो इसके ऊपर डायबिटीज़ के केस में एक एफ I R भी हो चुकी है जिसमें एक औरत की मौत हो गई। इस चीज़ को आप लोग बहुत ध्यान रखिए। ये एफ I R मुझे ऑनलाइन मिली है, आप इसकी ऑथेंटिसिटी चेक कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। इसका वो वाला वीडियो तो आप लोगों ने देखा ही होगा जिसमें ये खुद अपना ब्लड लेके लोगों को दिखाता है कि उसमें शुगर लेवल कितना है, फिर ये उसमें ग्लूकोज ऐड करता है, फिर दिखाता है शुगर लेवल कितना आता है, फिर फ्रक्टोज ऐड करके दिखाता है। अब इस वीडियो में बहुत सारा झोल है, इसी को मैं डिकोड करने वाला हूं। तो सबसे पहले डायबिटीज़ को जान लेते हैं। इंसुलिन जो है वो एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है ग्लूकोज को एनर्जी में कन्वर्ट करने में और इन सारी चीज़ों को कंट्रोल करने में। लेकिन जब ग्लूकोज और इंसुलिन का जब लेवल इम्बैलेंस हो जाता है तो हम उसे बीमारी का नाम देते हैं, तो डायबिटीज़ प्रॉब्लम बन जाती है। तो मेडिकल प्रैक्टिस में जो शुगर मेजर किया जाता है उसको हम ग्लूकोज बोलते हैं, और उसको मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट होता है उसे ग्लूकोमीटर बोलते हैं। ये ग्लूकोमीटर दूसरे किसी भी शुगर के फॉर्म को मेजर नहीं करता है। दूसरे फॉर्म्स कौन कौन से हैं? जैसे एक तो ग्लूकोज हो गया, दूसरा फ्रक्टोज हो गया, सुक्रोज हो गया, लैक्टोज हो गया। फ्रक्टोज हमें फ्रूट से मिलता है, लैक्टोज हमें मिलता है दूध से और डेयरी प्रोडक्ट से, और बाकी जो बचा सुक्रोज वो हमें मिलता है जो चीनी हम सीधा यूज करते हैं उससे। इन सब के कुछ और भी सोर्सेज हो सकते हैं, लेकिन ये मेन सोर्सेज हैं जो मैंने आपको बताए। लेकिन इन सबको यहाँ बताने का कारण ये है कि इनका अल्टीमेट गोल होता है ग्लूकोज में कन्वर्ट होना, क्योंकि ग्लूकोज ही हमारी एनर्जी का मेन सोर्स होता है, बॉडी की से वर्किंग करेंसी हम कह सकते हैं। अब अगर इसकी वीडियो की बात करें जहाँ पे ये खुद का ब्लड सैंपल लेता है, वहाँ पे सबसे पहली बात जो ध्यान देने वाली है वो ये कि वो ब्लड यहाँ से लेता है। ज़्यादातर जब हम मेजर करते हैं ग्लूकोज का ग्लूकोमीटर से तो हमारा यहाँ से फिंगर टिप से मेजर होता है। लेकिन चलिए ब्लड को ब्लड मान लेते हैं और देखते हैं जब वो ग्लूकोमीटर से इसको मेजर करता है तो वैल्यू आती है एक सौ साठ, जो ग्लूकोज की वैल्यू है। फिर वो इसमें ग्लूकोज ऐड कर देता है, फिर दोबारा ग्लूकोमीटर से मेजर करता है, वैल्यू पाँच सौ पार कर जाती है। क्यों? क्योंकि ये सिर्फ ग्लूकोज को नापता है और ग्लूकोज उसमें एक्स्ट्रा ऐड कर दिया गया है।
अब झोल यहाँ पे ये होता है कि वो आपको फ्रक्टोज ऐड करके दिखाता है। फ्रक्टोज वो जो हमें फ्रूट से मिलता है, क्योंकि इसका ये कहना है कि हम कितना भी फ्रूट खाएं फ़र्क नहीं पड़ता। वो फ्रक्टोज ऐड कर देता है और फिर उसी उसी सोल्यूशन को ग्लूकोमीटर से मेजर करता है। अब इसमें झोल ये है कि अगर आप ग्लूकोमीटर से मेजर करेंगे तो फ्रक्टोज की आपको रीडिंग वो नहीं दिखाएगा, और वो कम इसलिए आ जाता है कि घोल पहले इतना था, अब वो इतना हो गया, तो फिर वो कम तो दिखाएगा ही, क्योंकि ग्लूकोज का जो परसेंटेज है, जो उसका हिस्सा है उस सोल्यूशन में, वो कम हो गया है। इसमें समझने वाली बात यह है कि इस सोल्यूशन में आप कुछ भी और ऐड करेंगे ग्लूकोज की रीडिंग डाउन ही आती जाएगी। ज़रूरी नहीं आप फ्रक्टोज ही ऐड करें, आप अगर और भी कुछ ऐड कर देंगे तो रीडिंग डाउन ही आएगी। इसको आसान भाषा में समझने के लिए आप इधर देखिए, ये जो सफ़ेद डंडियाँ आपको दिख रही हैं इन्हें आप शुगर मानिए, और जो काली डंडियाँ दिख रही हैं इन्हें आप उसके ब्लड का बाकी मटेरियल मानिए। तो इनको सबको अगर मिला दिया जाए तो उसका ब्लड है। अब इसमें अगर परसेंटेज नापेंगे कि शुगर का कितना है तो ये फिफ्टी परसेंट दिखाएगा, लेकिन जैसे ही हम इसमें और शुगर ऐड कर देते हैं और सफ़ेद डंडियाँ ऐड कर देते हैं तो वो परसेंटेज है वो बढ़ जाएगा। लेकिन फिर इसी सोल्यूशन में अगर हम कुछ तीसरा मटेरियल, ये ग्रीन वाली डंडी ऐड कर देते हैं और फिर अगर परसेंटेज निकालें तो जो सफ़ेद का परसेंटेज है वो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम बड़ा हो गया है। तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो चीज़ गायब हो गई है। और ये चीज़ और ख़तरनाक बन जाती है जब ये हरी जो डंडी है ये भी कुछ टाइम बाद सफ़ेद में कन्वर्ट हो जाएगी। अब फिर सोचिए कि सफ़ेद का लेवल कितना बड़ा हो जाएगा और वो आपके लिए कितना ख़तरनाक होगा। इस सफ़ेद को अगर ग्लूकोज मान लें तो आप अंदाज़ा लगाइए कि आपको वो आदमी कहाँ लेके जा रहा है, किस तरह से मिसलीड कर रहा है। और फ्रक्टोज के बारे में आप ये बातें जान लीजिए कि आप किसी भी तरह से फ्रक्टोज लें, उसका अल्टीमेट गोल होता है ग्लूकोज में कन्वर्ट होना, उसे ग्लूकोज में कन्वर्ट होना ही है। और मेडिकल प्रैक्टिस में फ्रक्टोज को इसलिए रेगुलर मेजर नहीं किया जाता क्योंकि वो मेन कारण नहीं होता है, मेन कारण ग्लूकोज ही होता है। लेकिन यहाँ पे फिर मैं कह रहा हूँ कि फ्रक्टोज को भी अल्टीमेटली ग्लूकोज में ही कन्वर्ट होना होता है, तो उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। और फ्रक्टोज का भी अगर ज़रूरत से ज़्यादा आपने कंजम्पशन किया तो वो भी उतना ही नुकसान करेगा जितना आपको सीधा ग्लूकोज करता है। अगर ये आदमी आपको आम खाने के लिए या कोई भी ऐसी चीज़ खाने के लिए कह रहा है जिससे फ्रक्टोज हमें मिलता है, तो उससे ध्यान रखिए कि ये आदमी आपको मिसलीड कर रहा है, ये आदमी आपको ज़्यादा बीमार बना सकता है। इस चीज़ को एक और एग्जाम्पल से समझ लीजिए कि जब भी एनर्जी की कमी होती है शरीर में या थोड़ी बहुत बीमारी होती है तो ये कहा जाता है कि ग्लूकोज चढ़ाओ, कोई ये नहीं कहता कि फ्रक्टोज चढ़ाओ। इस चीज़ को समझिए, ये बहुत मजबूती से आप लोगों के साथ खेल रहा है, छोटे छोटे वर्ड मैनिपुलेट करके आप लोगों को गलत दिशा में ले जा रहा है। एक और एग्जाम्पल ये समझिए, जो एथलीट्स हैं, जो स्पोर्ट्स में हैं, जो रेगुलर हार्ड वर्कआउट करते हैं, वो जब ड्रिंक लेते हैं तो ग्लूकोज ड्रिंक लेते हैं। आपने कभी देखा है उनको फ्रक्टोज ड्रिंक लेते हुए? वो ग्लूकोज ड्रिंक इसलिए लेते हैं क्योंकि वो जल्दी एनर्जी में कन्वर्ट हो जाए। अगर वो फ्रक्टोज ड्रिंक लेंगे तो वो एनर्जी में कन्वर्ट तो होगा लेकिन उसे टाइम लगेगा और उनकी बॉडी के पास इतना टाइम नहीं होता है। इसकी वीडियो में जो तीन सबसे बड़ी गलतियां थी उनमें पहली ये कि फ्रक्टोज को ग्लूकोमीटर से नहीं नापा जा सकता क्योंकि वो बना ही ग्लूकोज को नापने के लिए है। दूसरा ये कि ज़रूरत से ज़्यादा फ्रक्टोज लेना भी बीमारी का कारण बन सकता है। ये पेशेंट को तुरंत पता नहीं लगेगा क्योंकि इसको टूटने में, इसको ग्लूकोज बनने में टाइम लगता है।
लेकिन आगे चल के ये लीवर की बीमारियों का भी रीजन बन सकता है अगर आप इस पे ध्यान नहीं देंगे। और तीसरी गलती ये कि ये ब्लड यहाँ से लेता है, जबकि आप जितने भी डायबिटिक पेशेंट हैं आपको पता होगा कि आप जब भी अपना ग्लूकोज मेजर करते हैं आप यहाँ से करते हैं, फिंगर टिप से करते हैं। इसके और भी ऑप्शन हो सकते हैं जैसे एडी से लिया जाए, लेकिन ये ऑप्शन शायद आपने कहीं नहीं देखा होगा इस आदमी के अलावा। अब बात करते हैं नेचुरल डाइट, क्या वो ख़राब है, हमें नहीं लेनी चाहिए? बिल्कुल लेनी चाहिए। कोई भी डायबिटिक पेशेंट अगर किसी अच्छे डॉक्टर के पास गया होगा तो उसने उसे हमेशा अपना लाइफस्टाइल चेंज करने के लिए बोला होगा, उसको बताया होगा कि अपनी डाइट पे ध्यान दीजिए। नेचुरल डाइट को हर डॉक्टर फोर्स करता है फॉलो करने के लिए, लेकिन हम करते नहीं हैं। हर एक डॉक्टर, चाहे वो मॉडर्न मेडिसिन का हो चाहे वो ayurved का हो, आपको योग करना, आपको एक्सरसाइज करना, आपको अच्छी डाइट लेना ज़रूर बताएगा, लेकिन हम उसे फॉलो नहीं करते हैं। तो ये गलती डॉक्टर्स की नहीं है, ये हमारी है। इस जिम्मेदारी को समझना होगा। अब बात करते हैं ये आप लोगों को पागल कैसे बनाता है। ये कहता है कि मेरी एक रिसर्च है, उस रिसर्च में इसने साफ साफ लिखा है कि ज़्यादातर पेशेंट की इंसुलिन डिपेंडेंसी कम हो गई, फिफ्टी परसेंट तक कम हो गई। ठीक है, चलो ये बात मान लेते हैं। अगर इंसुलिन डिपेंडेंसी कम हो गई, इसका मतलब ये तो नहीं है कि वो पूरी तरह से ठीक हो गए, लेकिन ये आपको किताब देगा पूरी तरह से ठीक करने की। किताब में लिखेगा diabetes cure in seventy two hours. समझ रहे हैं आप इसका झोल। और किताब में भी इतना बड़ा झोल ये समझिए कि आप किताब खरीद तो लेते हैं क्योंकि दुकान पे खड़े होकर आप किताब नहीं पढ़ सकते, लेकिन जब आप किताब अंदर पढ़ेंगे तो शायद वहाँ भी आपको कुछ चीज़ें मिल जाएं। अब ये सोचिए कि ये आदमी आप लोगों के साथ कितना बड़ा फ्रॉड कर रहा है। खुद की रिसर्च में ही ये लिखता है कि वो पूरी तरह से ठीक नहीं हुए, हंड्रेड परसेंट ठीक नहीं हुए इसकी रिसर्च में तीन दिन में, लेकिन आप लोगों को ये कहता है कि तीन दिन में ठीक हो जाएंगे। अगर इससे भी आप लोगों को फ्रॉड समझ में नहीं आ रहा है तो यकीन मानिए आपको बहुत ज़्यादा काम करने की ज़रूरत है खुद पे। मैं अपनी पूरी कोशिश करूँगा, आप यहीं बने रहिएगा। अब कुछ लोगों के सवाल ये आएंगे कि तुम्हारी क्वालिफिकेशन क्या है, तुम डॉक्टर हो क्या, तुम्हारे पास इतनी नॉलेज कहाँ से आई। तो एक सीधा सा और छोटा सा जवाब है दोस्त कि अगर स्कूल में ढंग से पढ़ लिए होते और अपने टीचर से दो चार सवाल पूछ लिए होते तो ये ऐसी बातें हैं जो हमें स्कूल में भी बता दी जाती हैं। ये बहुत ही छोटी लॉजिकल बातें हैं जो हर अच्छा टीचर अपने स्टूडेंट्स को बताता है। इनमें कोई बहुत बड़ा साइंस नहीं है, अगर आप थोड़ा सा भी दिमाग लगाएंगे तो ये बात समझ आ जाएगी। तो आप लोगों को अगर नेचुरल डाइट फॉलो करनी है तो कीजिए, उसके लिए आपको कोई भी मना नहीं करेगा, ना कोई डॉक्टर ना कोई और आदमी, क्योंकि नेचुरल खाना खाना, नेचुरल डाइट लेना गलत नहीं है। लेकिन इस फ्रॉड की बातों में मत आइए, ये आपके स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ कर रहा है। क्योंकि ये सोचिए, जो आदमी आपके सामने कुछ और बोलता है और अपनी रिसर्च में कुछ और लिखता है, वो आदमी कितना सच्चा होगा। चलिए दोस्तों नमस्ते, ख्याल रखिए अपना, अपने आसपास के लोगों का, और अगर ये इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है तो शेयर कीजिए, अगर नहीं काम की है तो आप अपने सवाल कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर मैंने इस वीडियो में कोई गलती की है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं ज़रूर ठीक करूँगा। मैं उन लोगों की तरह नहीं हूँ जो जिद कर लेते हैं कि यही सही है। अगर मैं कहीं भी गलत हूँ तो मैं सीखने के लिए और अपने आप को ठीक करने के लिए हमेशा तैयार हूँ।
So what I want to communicate to the entire population in this country and the world is as follows.
Watermelon, pineapple, jackfruit, these three fruits have a very high glycemic index. उनका ग्लाइसेमिक इंडेक्स बहुत ज़्यादा है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में खाएंगे आपकी शुगर्स बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। बनाना, मैंगो, चीकू, ग्रेप्स, अंजीर, these are medium glycemic fruits. इससे शुगर्स बढ़ेगी लेकिन मीडियम बढ़ेगी, और आप देख रहे हैं बढ़ती ही है, कम नहीं हुई है, क्योंकि अदरवाइज उनकी कम होनी चाहिए थी। अभी।